Hello guys, welcome to the banking vlogs of Rishika. अभी बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में एक क्वेरी आ रही है, बार बार मेरे मुझ पे मेरे वीडियोस पे कमेंट आ रहे हैं बार बार कि मैम आखिर ये गैजेटेड ऑफिसर हैं कौन, आखिर ये CONDUCT CERTIFICATE मैं कहाँ से लाऊं, क्योंकि LIC ADO ने तो कुछ ऐसा मुझे सर्टिफिकेट दिया ही नहीं है, तो ये कहाँ से मैं लाऊं, साइन करवाऊँ, स्टाम्प लगाऊँ, कुछ मतलब कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। मैंने बहुतों की कोशिश की कि मैं कमेंट में उन्हें समझा पाऊँ, लेकिन वो बार बार उसी क्वेश्चन उसी क्वेरी को रिपीट कर रहे हैं। तो मुझे लगा कि अगर इसका बेस्ट मैं सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर सकती हूँ तो वो मैं एक छोटा सा मैंने उसके लिए वीडियो बनाया है। अभी आप इस वीडियो को पूरे तरीके से देखना। इस वीडियो को देखने के बाद मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेती हूँ कि आपको CONDUCT CERTIFICATE से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बिल्कुल CRYSTAL CLEAR मैं कर दूँगी। तो मैं शुरू करती हूँ। ये सबसे आप फोर्थ पॉइंट पढ़ लो, बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है CONDUCT CERTIFICATE from two responsible persons. मतलब आपके पास CONDUCT CERTIFICATE होना चाहिए दो रिस्पॉन्सिबल पर्सन का, जिसमें साइन होना चाहिए, और वो CONDUCT CERTIFICATE आपके पास दो होना चाहिए, क्योंकि आप दो रिस्पॉन्सिबल पर्सन से साइन करवा रहे हो तो सर्टिफिकेट भी तो अलग अलग होगा ना। क्योंकि बहुत लोग ये भी बोल रहे हैं मैम एक ही सर्टिफिकेट रखूँ उसमें दोनों के स्टाम्प लगा लूँगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको दो सर्टिफिकेट रखना होगा और दो रिस्पॉन्सिबल पर्सन के साइन चाहिए, ठीक है। और अगर अब, अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि मैम मुझे CONDUCT CERTIFICATE दिखाइए तो आखिर होता क्या है, ये चीज़ भी आपके मन में क्वेरी होगा, तो मैंने वो भी फॉर्मेट रख लिया है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तब तक प्लीज़ गाइज, अगर आपको मेरे बोलने का तरीका, आपको मेरे वीडियो से कुछ भी हेल्प अपडेट मिल रही है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। तो ये मैंने फॉर्मेट आपको दिखाया, देखिए आप इस फॉर्मेट को देखो, एक सेकेंड, ये रहा। यहाँ पे देखिए, मैंने गूगल से इसको डाउनलोड कर लिया ताकि मैं आपको अच्छे से इसको रिवील कर सकूँ कि आखिर ये CONDUCT CERTIFICATE है क्या। इस तरीके का पेज कुछ होगा इस टाइप से, जहाँ ऊपर क्लियर लिखा है CONDUCT CERTIFICATE, जिसमें सबसे पहले आप नीचे आओ, सिग्नेचर और डेजिग्नेशन, यहाँ पे साइन होना चाहिए। जैसा कि उन्होंने दो रिस्पॉन्सिबल पर्सन बोला है तो दो, तो उस रिस्पॉन्सिबल पर्सन का साइन होना चाहिए और स्टाम्प होना चाहिए। यहाँ पे ऑफिस सील क्लियर लिखा है। तो आप पूछोगे कि आखिर गैजेटेड ऑफिसर कहते किसको है जिनकी साइन आपको चाहिए, तो गैजेटेड ऑफिसर में होते हैं लाइक जो एस डी ओ हो गए, डी एम हो गए, ये सब गैजेटेड ऑफिसर में आते हैं। पर इनके साइन इतना जल्दी मिलते नहीं है, बहुत थोड़ा सा उसके लिए थोड़ा होना चाहिए जान पहचान, है ना। तो आप इनकी जगह पे रिस्पॉन्सिबल पर्सन के भी साइन स्टाम्प ले सकते हो। अब रिस्पॉन्सिबल पर्सन जैसे हो गए जो कि बहुत ही प्रोफेशनल है, जिनका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है यहाँ, जैसे कि आप वहाँ पे आप किसी डॉक्टर से ले सकते हो साइन, किसी भी टीचर प्रिंसिपल से ले सकते हो। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखना कि जो स्कूल के जो टीचर होंगे ना, वो सॉरी जो प्रिंसिपल होंगे ना, वो गवर्नमेंट स्कूल के होने चाहिए। गवर्नमेंट स्कूल के प्रिंसिपल का साइन चलेगा एज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन। किसी पुलिस ऑफिसर से आप ले सकते हो या फिर कोई बैंक मैनेजर से ले सकते हो, ये सब रिस्पॉन्सिबल पर्सन में आएँगे। और अगर आपके पास गैजेटेड ऑफिसर है मतलब उस तरीके का आपका जान पहचान है तो फिर वो बेस्ट है, आप गैजेटेड पर्सन का भी ले सकते हो। ये हुआ बात सिग्नेचर और डेजिग्नेशन का। और ऑफ़िस सील तो मैंने बता दिया, यहाँ पे स्टाम्प लगेगा। ये रहा डेट, ये प्लेस जो आप खुद फिलअप कर लोगे। अब ये सर्टिफिकेट मैं आपको बता देती हूँ कि इसको फिलअप करना कैसे है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है this is to certify that mister miss and missus तो ज़ाहिर सी बात है यहाँ पे अपना नाम फिलअप करना। Son of daughter of father's name जो होंगे, वो यहाँ पे फिलअप करना। रिसाइडिंग इन यहाँ पे आप फुल अपना एड्रेस डालना। आपका मतलब आपका एड्रेस कहाँ है फुल वो आपको यहाँ डालना होगा। Is personally known to me for the last last कितने ईयर से यहाँ पे वो डाल मतलब आपको फिलअप करना है कि वो जो पर्सन है आपको कितने साल से जानते हैं। तो कम से कम मिनिमम आप तीन साल तो ज़रूर डालना कि तीन साल, क्योंकि किसी भी इंसान के कैरेक्टर को जानने के लिए थोड़ा समय लगता है। ये नहीं कि छः महीने, दो महीने ऐसे डाल दिया तो आप तीन साल ज़रूर डालना। सॉरी तीन साल प्लस कर सकते हो, डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पर क्लियर लिखा है I also certified that miss and mister और मिसेस जो भी is not related to me मतलब कि वो ये क्लियर सर्टिफिकेट में लिखा है कि आप जो हो उस इंसान, उस रिस्पॉन्सिबल पर्सन के कुछ नहीं लगते हो। ये नहीं कि ब्लड रिलेशन में होता है ना कि अब जैसे कि किसी की मम्मी बैंक की मैनेजर होंगी या फादर पुलिस ऑफिसर होंगे तो आप अपने पापा का ही स्टाम्प मत ले लेना, क्योंकि यहाँ ये ब्लड रिलेशन नहीं है, यहाँ पे एक स्ट्रेंज पर्सन है जो आपके कैरेक्टर को वेरीफाई करते हैं। तो मुझे लगा, मैं, मुझे लगता है कि मैंने CONDUCT CERTIFICATE से रिलेटेड सारे क्वेरीज आपको बता दिए हैं। मैंने आपसे शेयर भी कर दिया है कि उस सर्टिफिकेट का फॉर्मेट क्या होगा। मैं इसको बोलोगे तो मैं इसे पीडीएफ में ही डाल दूँगी कमेंट में। तो कैसा लगा आपको मेरा वीडियो प्लीज़ बताएँ। और अगर कोई और भी टॉपिक आपके माइंड में चल रही है तो उसको भी कमेंट करें। मैं कोशिश करूँगी उसके इन्फॉर्मेशन को गैदर करके मैं आपको बता सकूँ। तो प्लीज़ वंस अगेन चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए थैंक यू.